नमस्कार, मैं हूँ अंशिता श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल NEWS 81 एंटरटेनमेंट। आइए ले चलते हैं आपको एक विशेष रिपोर्ट की तरफ।
मोदी सरकार का ये लास्ट अंतरिम बजट उन्होंने देश को पेश किया है, उस क्या क्या कहना है आपका?
हम्म। देखिए, सभी लोगों तक पहुँचने की प्रयास संपूर्णता सफलता के साथ इस बजट में किया गया। क्या महिलाओं की बात हो, क्या किसानों की बात हो, क्या युवा वर्ग की बात हो, क्या व्यापारी की बात, हर वर्ग का ध्यान, सवा सौ करोड़ भारतीयों को साथ लेने की जो उनकी चिंता है, इस बजट में हर किसी का ध्यान रखा है। और मुझे लगता है कि इतना अच्छा बजट ये आया है, शायद लोगों ने कल्पना नहीं की थी और शायद मीडिया वालों ने, आप लोगों ने बहुत बात की है लोगों से, सब इस बजट के आने से हर्षित हैं, उत्साहित हैं।
किसानों को छः जो दो हेक्टेयर से कम जिनका भूमि है उनको छः हजार रुपये पर ईयर की और तीन इंस्टॉलमेंट में देने की बात कही है, क्या कहना है आपका?
हम्म। देखिए, हमारी सरकार इस देश की कृषि प्रधान देश है भारत, और अन्नदाता का शुरू से ही मोदी जी ने आते के साथ में ध्यान रखा है। आपने शायद पहली बार आजाद भारत में हुआ कि मिट्टी का भी डॉक्टर की परवाह प्रधानमंत्री ने की, जो हमारा योजनाएँ बनाई गई। और आज जिस तरह किसान परेशान है, क्योंकि भारत में हमारी कृषि मौसम पे बहुत डिपेंड करती है, तो कम से कम उसको उन्होंने जिस तरह की लोग जैसे बुलावा दिए जा रहे हैं, कुछ जो विपक्षी पार्टियाँ हैं, शासन में क्या है कि भ्रम में लोगों को चलाया कि हम कर्ज माफी करेंगे, किसी के सत्रह रुपये, किसी के पच्चीस रुपये, किसी के डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये हो रहे हैं। ये वो काम है जो बिल्कुल सॉलिड काम किया जाता है ना, पूर्ण उपचार जिस चीज़ का किया जाता है कि किसान को एटलीस्ट छः हज़ार रुपये उन दो हेक्टेयर तक के किसानों को दिए जाएँगे, ताकि उनको अपने अच्छे बीज के लिए, अच्छी खाद के लिए वो बेसिक चीज़ें उनको मिले, ताकि भूमि अच्छे से उपजाए और लोगों को अच्छा अनाज मिले और किसान को कहीं ना कहीं एक अपने आप में एक कहते हैं ना कि एक फीड होता है तो एक कॉन्फिडेंस उसका लेवल मेंटेन रहता है। तो एक इतनी बड़ी तादाद में लगभग लगभग बारह करोड़ हमारे किसान भाइयों के लिए सरकार ने सोचा है और शासन संभालने के साथ सोचा, और आज अंतरिम बजट पेश करते हुए मोदी जी ने उनके पूरा ध्यान रखा गया है।
अब पाँच लाख तक की आय के ऊपर इनकम टैक्स को जीरो किया है, क्या प्रतिक्रिया है?
हम्म। ये मध्यम वर्ग के लिए इससे बड़ी कोई खुशखबरी नहीं हो सकती। पाँच लाख तक का वो है, बाकी डेढ़ लाख जो इन्वेस्टमेंट इस तरह करते हैं उस पर वो फ़ायदा है। तो साढ़े छः लाख से सारे मध्यम वर्ग में एक अच्छी खुशी की बात हुई है कि मोदी जी ने हर वर्ग का ध्यान रखा। जैसे आपने अभी किसान का पूछा, मध्यम वर्ग जो बड़ा करदाता है देश का, उसके लिए भी पूरा ध्यान मोदी जी ने रखा है और इस बात को बहुत अभिनंदन पूरा मध्यम वर्ग मोदी जी का कर रहा है, भाजपा सरकार का कर रहा है।
आयुष्मान भारत जो हेल्थ की स्कीम है उसके अंदर बहुत बड़ा प्रावधान किया है, उससे आप आपका क्या प्रतिक्रिया है?
हम्म। मैं मानती हूँ मोदी जी ने जो योजनाएँ लागू की हैं भाजपा सरकार ने, हमने जो सवा सौ करोड़ की बात की या हमने योजनाओं को हमने राजनीतिक पहलुओं से नहीं सोचा, हमने इनको एक सामाजिक आंदोलन की तरह सोचा। आयुष्मान भारत, मुझे लगता है आज़ाद भारत में बहुत सारी योजनाएँ आई, लेकिन मोदी जी के काल में कुछ एक महिलाओं की योजना या आयुष्मान भारत एक इतनी अच्छी योजना है, हर गरीब को उसको आज उसके स्वास्थ्य को लेके आप देखिए छोटे छोटे परिवार होते थे, किसानों को अपनी ज़मीन गिरवी रखनी पड़ती, बेचारे लोगों के घर बिक जाते थे। आज उन्होंने सबको स्वस्थ रहने का अधिकार है। इस देश का हर नागरिक गरीब, छोटा, बड़ा, जाति, पाति, सबसे धर्म, सबसे ऊपर उठ के मोदी जी ने इस योजना को बनाया है कि सबको स्वस्थ रहने का और कोई भी बीमारी में उनका कोई भी परिवार में कोई संकट ऐसा आता है तो परिवार का जो सुचारू रूप से जो चलता है उसमें कहीं व्यवधान नहीं आए। और आयुष्मान भारत मैं ये मानती हूँ कि ये आज़ाद भारत से लेके और ये सालों तक, अनगिनत वर्षों तक एक ये जिसे कहते हैं ना, मील का पत्थर जैसी योजना होगी, हर गरीब को, हर किसी को अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने इलाज के लिए सरकार पैसा भरेगी, इससे अच्छा क्या हो सकता है।
रक्षा बजट को भी बढ़ाया है, क्या प्रतिक्रिया आपकी?
ये मुझे लगता है कि रक्षा बजट बढ़ाना शायद इस तरह इतने गुना तीन लाख करोड़ तक आज उसको लेकर गए हैं। आज भारत जिस तरह पूरे विश्व पटल पर मजबूती के साथ उठा है, भारत आज विश्व के उन देशों में या तो अमेरिका ने या इसराइल ने आज तक सर्जिकल स्ट्राइक की थी या वो तीसरा देश दुनिया का भारत बना और मोदी जी ने इस रक्षा बजट को बढ़ाकर दिखा दिया और चेता दिया है उन देश के दुश्मनों को कि संभल के रहे, मेरी सेना बहुत मजबूत है और यहाँ पूरी जनता, पूरी सरकार समर्थन के साथ में सेना को किसी भी चीज़ की कमी नहीं आएगी। और अब तक भी आप सारे लोग देखते रहे हैं कि आज तक सेना के लिए जितने इक्विपमेंट्स, उपकरण, जितनी उनकी ज़रूरतों की चीज़ों की खरीद की गई है, आज तक किसी शासन में नहीं की गई। और ये मजबूत भारत के लिए, सक्षम भारत के लिए मजबूत कदम है कि हमारा रक्षा बजट बढ़ाया गया है, ये मनोबल बढ़ाया गया है मेरे बॉर्डर पर रहने वाले उस सैनिक का, उस भारत माता के वीर का, कि आप निश्चिंत रहो, ये सरकार और ये जनता पूर्ण समर्पित है आपके लिए।
हम विश्व की छठी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं, क्या कहना है आपका?
ये पूरा विश्व देखे और ये मेरे भारत के लोग के लिए गर्व की बात है कि जिसको एक पिछड़ा देश गिन के और एक अभी विकास की धारा में चलता हुआ देश है, आज हमारे इस पाँच साल के शासन में मोदी जी ने अनेकों अनेक नोटबंदी है और जीएसटी वगैरह और कितने आर्थिक सुधारों को करते हुए आज इस स्थान पर लाके खड़ा किया है कि जिस भारत को कोई कहीं गिनता नहीं था, उस भारत में आज सारे देशों के लोग, पूरे विश्व के लोग आज अपना निवेश करना चाहते हैं या आना चाहते हैं, क्योंकि हम उतनी सक्षमता से, उतनी मजबूती के साथ बढ़े हैं। तो ये तो ये तो आप लोग कहिए इस इस विषय को आप लोग लोग तक बीच लेके जाइए किस तरह भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, मोदी जी के नेतृत्व में सरकार शानदार शासन कर रही है।
दो शब्दों में इस बजट को क्या कहेंगे?
सर्वसमावेशी, सबको खुशहाल करने वाला ऐसा बजट जिसने हर मन को उत्साहित और प्रफुल्लित किया है, सबका ध्यान रखा है, सबका साथ, सबका विकास।
अगर अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना कीजिए और अभी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए अपना चैनल न्यूज़ 81 एंटरटेनमेंट।